How is the Josh? High, sir! How is the Josh? High, sir! I said, how is the Josh? High, sir!
So hello students and welcome to our channel eduentainment. तो स्टूडेंट्स आज हम करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है introduction to trigonometry basics. आज हम trigonometry का बेसिक्स करेंगे, मतलब वो इसका आज हम फाउंडेशन करेंगे। अगर आपका फाउंडेशन ही बराबर नहीं होगा तो आपकी बिल्डिंग नहीं खड़ी होगी, और ये खड़ी भी हो जाएगी तो वो आसानी से गिर जाएगी। तो ज़रूर इस वीडियो को मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे कि ज़रूर ध्यान से सुने, पूरा एंड तक ज़रूर इस वीडियो को देखें, क्योंकि आप बेसिक्स वाला ये फाउंडेशन वाला वीडियो है, ये सबके लिए है। तो ये वीडियो मैं आपको ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये वीडियो पूरा देखें, कि जिससे आपको trigonometry का पूरा फाउंडेशन आपको क्लियर हो जाए, बेसिक्स आपको क्लियर हो जाए। स्टेप बाय स्टेप हम जाएंगे, जीरो से शुरुआत करेंगे और हम आगे आगे स्टेप बाय स्टेप हम अपनी बिल्डिंग खड़ी करते जाएंगे, जिससे आपको ये चैप्टर में कभी भी कुछ तकलीफ नहीं आएगी और आपको पता चल जाएगा कि ये चैप्टर कितना कितना ज़्यादा ईजी और आप फुल स्कोर करेंगे अपने एग्जाम्स में इस चैप्टर के रिलेटेड। जिस जैसे भी आपको क्वेश्चन पूछ ले आप फुल स्कोर कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको बेसिक्स क्लियर होना चाहिए। तो अब शुरू करते हैं फटाफट से बिना टाइम वेस्ट किए। तो स्टूडेंट्स हम बेसिकली बेसिक से बिल्कुल जीरो से शुरुआत करने तो पहले हम trigonometry का मीनिंग ही जान लेते हैं। trigonometry ये जो शब्द है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ट्रिगो और मैट्री। ठीक है, ट्रिगो को ग्रीक में, ग्रीक में क्या बोलते हैं, ट्रायंगल, और मैट्री को हम बोलते हैं मेजर। मतलब trigonometry क्या चीज से डील करता है, ट्रायंगल का मेजर है। trigonometry क्या है, ट्रायंगल का मेजर है। पर ट्रायंगल में हम क्या क्या मेजर कर सकते हैं उसमें उस पे आते हैं। ठीक है, एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं हम ए बी सी। ठीक है, ए बी सी, ये हम angle A, angle B, angle C भी ड्रॉ कर लेता हूँ। ठीक है, और ये हमारा ये जो बी सी है इसकी लेंथ हमारी ए है, ए सी की लेंथ बी है दी हुई, और हमारी ए बी की लेंथ है सी। तो आप इस ट्रायंगल से देख ही सकते हैं कि हम क्या क्या मेजर कर सकते हैं। एंगल ए मेजर कर सकते हैं, एंगल बी मेजर कर सकते हैं, एंगल सी मेजर कर सकते हैं, और क्या क्या मेजर कर सकते हैं, साइड ए मतलब ये बी सी की लेंथ ए, ए सी की लेंथ बी और ए बी की लेंथ सी। तो स्टूडेंट्स हम टोटल trigonometry में ट्रायंगल, कोई भी एक ट्रायंगल में छह चीजें मेजर कर सकते हैं, तीन एंगल और हमारे तीन साइड की लेंथ। अब हम trigonometry सारे ट्रायंगल से डील नहीं करता, वो एक ही टाइप के ट्रायंगल से डील करता है, वो है right angle triangle. Right angle triangle A B C. तो trigonometry सिर्फ एक ही राइट एंगल ट्रायंगल से ही डील करता है। मतलब trigonometry क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल का मेजर। ठीक है, हम राइट एंगल ट्रायंगल में क्या क्या मेजर कर सकते हैं, देख एक 90 डिग्री, बी एंगल बी जो है हमारा 90 डिग्री दिया, मतलब ये तो हम पता ही है, ठीक है, वो तो जनरल रहेगा। तो उसके सिवाय क्या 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 चीज़ बची, हमारे ये दो एंगल बचे, ये हमारा ये साइड का लेंथ, ये साइड की लेंथ और ये साइड की लेंथ। इस साइड को हम बोलते हैं इस एंगल को हम अगर थीटा मान लें तो ये बोलेंगे हम opposite side to angle C. ये जो साइड है जिसकी लेंथ ए है वो हम इसको क्या बोलते हैं, opposite side to angle C, ठीक है। ये जो साइड है जिसकी लेंथ बी है, बी सी को हम क्या बोलते हैं, adjacent side to angle C, और ये हमारा हाइपोटेनस, हाइपोटेनस ये साइड सी ए सी को हम हाइपोटेनस बोलेंगे। तो क्या क्या फाइंड करना है हमको, opposite side to angle C, adjacent side to angle C, hypotenuse और एंगल सी और एंगल ए भी हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। एंगल ए के लिए भी सेम ही चीज होगी, पर इसमें ये दोनों ट्विस्ट हो जाएंगे। मतलब एंगल ए अगर हम ले रहे हैं तो ये एंगल ए के लिए ये अपोजिट साइड होगा और एंगल ए के लिए ये एडजेसेंट साइड होगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया बेसिक, बिल्कुल हम फाउंडेशन से जा रहे हैं और स्टेप बाय स्टेप हम ऊपर चल रहे हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब हम trigonometry का एप्लीकेशन क्या है वो भी फटाफट से हम जान लेते हैं। तो स्टूडेंट्स trigonometry हमारी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, ठीक है। अगर सपोज करो कि यहाँ पे कोई खड़ा है, ठीक है, और उसको यहाँ पे एक ट्री है, ठीक है, एक ट्री है और कोई यहाँ पे खड़ा है और उसको इस ट्री की हाइट जाननी है, वो इंटरेस्ट है कि मुझे इस ट्री की हाइट क्या है वो मुझे जाननी है, और उसको दो चीज़ पता है। दो चीज़ क्या पता है कि वो इस ट्री से कितना दूर खड़ा है, डिस्टेंस उसको पता है कि वो इस ट्री से कितना दूर खड़ा है, और दूसरा क्या पता है उसको, समझ लो ये हमारा देखो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, और दूसरा इसको ये एंगल थीटा पता है, एंगल थीटा पता है और उसको वो ट्री से कितना दूर खड़ा है वो पता है, तो आसानी से हाइट इस ट्री की क्या होगी वो फाइंड कर लेगा, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि यहाँ पे एक माउंटेन है, ठीक है, एक बड़ा माउंटेन है और ये जो पीक है और यहाँ पे कोई खड़ा है, ठीक है, ऐसे, और उसको जानना है कि ये पीक क्या है, ये पीक ये कितना ऊंचा है जमीन से, ठीक है। तो उसको पता है कि मैं कितनी दूर खड़ा हूँ इस पहाड़ से, डिस्टेंस पता है उसको, हाइट उसको फाइंड करनी है, और उसको ये भी पता है कि एंगल जो बन रहा है ये चोटी और मेरे बीच में वो है थीटा। तो ये अगर दो चीज़ इसको पता है तो हाइट इस पहाड़ की क्या होगी वो फाइंड कर लेगा। तो हम जो माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है वो कैसे फाइंड करते हैं, क्या यूज होता है, trigonometry ही यूज होता है। तो trigonometry बेसिकली हमारी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप खुद से एग्जाम्पल बना सकते हैं कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ या ये दरवाजे की, की हाइट क्या होगी, मतलब आप कुछ भी बना सकते हैं, आप कुछ भी देख सकते हैं, उस उसके अगर आप trigonometry का इस्तेमाल करके आप बहुत कुछ फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो trigonometry हमारी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम इस चैप्टर का मेन टॉपिक पे आते हैं, वो है Trigonometric Ratios. तो स्टूडेंट्स हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आते हैं इस चैप्टर के, वो है Trigonometric Ratios. एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं।
ए बी सी, ये एंगल हमको पता है थीटा, ठीक है। इस साइड को हम शॉर्ट फॉर्म में बोलूँगा मैं ऑपोजिट, इस साइड को हम बोलूँगा शॉर्ट फॉर्म में एडजेसेंट, और ये होगा हमारा हाइपो, ठीक है। ये opposite side to angle C, adjacent side to angle C और हाइपोटेनस, ठीक है। तो स्टूडेंट्स पहला रेशियो पे आते हैं, वो sine of angle, angle C, और एंगल सी क्या है एक्चुअल में थीटा है, ठीक है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे sine theta which is equals to opposite upon hypotenuse, sorry A B upon A C. Sine of theta क्या होगा, A B upon A C which is equals to opposite upon hypo, ठीक है। ये हमारा पहला रेशियो हो गया। दूसरा इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट रेशियो वो है cosine, cosine of angle C, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे cos theta which is equals to B C upon A C which is equals to adjacent upon hypo. तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट रेशियो वो है tangent of angle C which is equals to tan theta, क्योंकि ये एंगल जो है वो थीटा, इसका जो मेजरमेंट है वो थीटा है, which is equals to A B upon B C which is equals to opposite upon adjacent, ठीक है। अब हम ये हमारे तीन सबसे इंपॉर्टेंट रेशियोज हो गए। अब जो और तीन रेशियोज बाकी है वो इसके सिर्फ उल्टे ही है, ठीक है। पहला रेशियो पे आते हैं साइन का उल्टा, ये हम इसको हम फोर्थ, ये हमारा फोर्थ रेशियो साइन का उल्टा, जिसको हम बोलते हैं कोसेकेंट ऑफ एंगल सी, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं कोसेक थीटा, जो होगा हमारा इसका उल्टा मतलब A C upon A B which is equals to hypo upon opposite. तो साइन का उल्टा कोसेक, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं फिफ्थ, कोसाइन, कॉस का उल्टा वो है कोसेकेंट, अरे सॉरी सेकेंड, ये कोसेकेंट है, ये हमारा second, secant of angle C which is equals to sec theta, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे, वो होगा हमारा इसका उल्टा मतलब A C upon B C which is equals to hypo upon adjacent, hypo upon adjacent. Last and final ratio sixth वो है cotangent, cotangent of angle C which is equals to cot theta which is equals to हमारा होगा इसका उल्टा मतलब B C upon A B which is equals to adjacent upon opposite.
यहाँ पे एक मुझे यहाँ पे दिख नहीं रहा है, यहाँ पे लिख लेता हूँ, मतलब cot theta is equals to adjacent upon opposite, ठीक है। ये हमारा सिक्स्थ रेशियो हो गया। Sine of angle C sine theta, cosecant of angle C cosec theta, cosine of angle C cos theta, secant of angle C sec theta, tangent of angle C tan theta, cotangent of angle C cot theta. और सारे हमारा हो गए। तीन इंपॉर्टेंट है, sine opposite upon hypo, cos hypo upon opposite, ये कॉस हो गया, साइन कॉस टेन हमारा हो गया अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, बाकी तीनों इसके उल्टे हैं, ठीक है। तो ये हमारे सिक्स सबसे इंपॉर्टेंट Trigonometric Ratios हो गए। और इसको याद करना बहुत ईजी है, छह को याद करने के लिए सिर्फ तीन को याद करना है, opposite upon hypo, adjacent upon hypo, opposite upon adjacent, और बाकी तीन तो आप याद ही इससे ही डिराइव हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे सारे मेजरमेंट आ गए। देखो इस सारे में हमको जो ये ट्रायंगल में सब कुछ जो हम मेजर कर सकते हो सब मेजर कर लिया। क्या मेजर कर सकते हो आप सो स्टूडेंट्स, क्या क्या मेजर कर सकते थे? ऑपोजिट, ये साइड की लेंथ क्या है, ये साइड की लेंथ क्या है एडजेसेंट की, और हाइपोटेनस की साइड की लेंथ क्या है, वो तीनों तीन आ गया। ये थीटा क्या है हम फाइंड कर सकते हैं। एक और बच गया है ये एंगल, एंगल है, वो भी हम फाइंड कर सकते हैं। स्टूडेंट सब कुछ इसमें आ गया जो भी हम इस ट्रायंगल ट्रायंगल में मा, माप सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। अब हम इसका एक दो एग्जांपल्स करते हैं जिससे आपको ये topic introduction to trigonometry, trigonometric basics बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। स्टूडेंट्स बेसिकली अब हमको क्या है कि ऑपोजिट की इस ट्रायंगल की लेंथ क्या होती है, सपोज थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। एडजेसेंट की लेंथ है वो फोर सेंटीमीटर है, हाइपोटेनस हमारा फाइव सेंटीमीटर है। अब हमको बोला है कि सारे Trigonometric Ratios की सारे Trigonometric Ratios फाइंड करो, ठीक है। तो पहले शुरुआत करते हैं साइन थीटा से। साइन थीटा क्या है हमारा A B upon A B upon A C, ठीक है, वो होगा हमारा थ्री बाई फाइव। हमारा कोसेक थीटा साइन का उल्टा फाइव बाई थ्री। कितना इजी, साइन फाइंड कर लिया तो सीधा आप कोसेक फाइंड कर लीजिए जी, इसका उल्टा होगा। दूसरा हमारा कोसाइन कॉस थीटा वो क्या होगा, B C upon A C, वो होगा हमारा four by five. Secant of C मतलब सेक थीटा वो होगा उल्टा, इसका उल्टा five by cos, cos, cos theta का उल्टा फाइव बाई फोर, ठीक है। हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट क्या है, tan theta A B upon B C, वो होगा हमारा थ्री बाई फोर। और हमारा जो कॉट थीटा है कोटेंजेंट ऑफ सी वो होगा हमारा इसका उल्टा मतलब फोर बाई थ्री। ये सारे हमने Trigonometric Ratios फाइंड कर लिए अगर हमको ये तीन लेंथ दी हुई, ठीक है। ये हमारे एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, मतलब कैसे करना है। सो स्टूडेंट्स एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। सो स्टूडेंट्स हमको क्या दिया हुआ है, टेन है which is equal to four by three which equal which is equals to opposite upon adjacent which is equal to B C upon A B, ठीक है। देयरफॉर हमको क्या गिवन है, B C upon A B हमको पता चल गया वो है फोर बाई थ्री। और इससे हम क्या करते थे, के बाई के से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, के के कट हो गए, फोर बाई थ्री हमारा रहेगा, ठीक है। वेयर के क्या है, कोई भी पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, के इज पॉजिटिव।
number, ठीक है। अब क्या होगा, therefore B C upon A B is equals to four K upon three K, ठीक है। Therefore B C is equals to four K and A B is equals to three K. आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, ये आपको कुछ दिखाने की जरूरत नहीं। आप क्या बोल सकते हैं, B C upon A B is equals to four by three, therefore B C if, therefore यहाँ पे लिखते हैं, therefore if B C is equals to four K and A B is equals to three K where K is any positive number, आप ये भी लिख सकते हैं, आप ऐसे भी दिखा सकते हैं, आपकी मर्जी है। देयरफॉर अब क्या है, एक राइट एंगल ट्राइंगल है और राइट एंगल ट्राइंगल के लिए अगर आपको दो साइड पता हो, राइट एंगल ट्राइंगल में अगर हमको दो साइड की लेंथ पता हो और हमको थर्ड साइड फाइंड करना हो तो क्या यूज करेंगे, बाय पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम हम इस्तेमाल करेंगे, by Pythagoras theorem. By Pythagoras theorem A C square is equals to A B square plus B C square. A C square हमको फाइंड करना है, ए बी स्क्वायर क्या है हमारा, थ्री के स्क्वायर मतलब नाइन के स्क्वायर लिख सकते हैं, प्लस बी सी क्या होगा हमारा फोर, फोर है तो सिक्सटीन के स्क्वायर, ठीक है। Therefore A C square is equals to twenty five K square, therefore A C is equals to five K, इसका अंडर रूट होगा हमारा फाइव के, ठीक है। देयरफॉर ये हमारा हो गया तीनों तीन साइड। तो स्टूडेंट्स हमको तीनों तीन साइड मिल गई, ये हमारी है बी सी फोर के, ये थ्री के और ये फाइव के, ठीक है। अब अबाउट कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था अगर टेन है आपको पता है तो आप उससे सीधा कॉट ए फाइंड कर सकते हैं, वो क्या होगा थ्री बाई फोर। बाकी बचा क्या, हम साइन से शुरू करते हैं। साइन ए क्या होगा हमारा ऑपोजिट अपॉन हाइपो, ठीक है। ऑपोजिट हमारा होगा ये फोर के अपॉन हाइपो होगा हमारा फाइव के, के के कैंसिल फोर बाई फाइव, ठीक है। साइन पता चल गया तो सीधा हम कोसेक फाइंड कर सकते हैं। कोसेक ए क्या होगा, इसका उल्टा मतलब फाइव बाई फोर। अब हम लास्ट फाइंड कर लेते हैं, वो है cos A which is equals to adjacent upon hypo. Adjacent क्या है हमारा थ्री के अपॉन फाइव के, हमारा हाइपोटेनस के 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 कैंसिल थ्री बाई फाइव। और लास्ट एंड फाइनल हमारा क्या होगा सेक ए, जो कॉस ए का उल्टा का होगा हमारा फाइव बाई थ्री। तो सारे हमारे छः रेशियोज फाइंड कर लिए। हमको टेन ए दिया हुआ था तो फटाफट से हमने छः छः के छः रेशियोज फाइंड कर लिए। स्टूडेंट्स इस वीडियो के लिए हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम और एग्जांपल्स करेंगे, एक्सरसाइज 8.1 के भी बहुत सारे सम्स लेंगे। तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना भूल, मत भूलिएगा अगले वीडियो के लिए। तो स्टूडेंट्स हमारा सारे वीडियो जब हम आएंगे मैथ्स के रिलेटेड, वो trigonometry के रिलेटेड ही होंगे। आप जानना चाहते हैं, पूरा आप सीखना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये इस वीडियो का अगर आप ये वीडियो आप और स्टूडेंट्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फिर से बोलूँगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। And thank you.